नमस्कार, स्वागत है आप सबका दिन भर की तमाम बड़ी और अहम खबरों के साथ। मैं हूँ कवींद्र। शुरुआत हेडलाइन से। कर्नाटक की चुनावी रैलियों में प्रधानमंत्री का कांग्रेस पर चौतरफा वार, सिद्धरमैया सरकार पर राजनीतिक हत्याओं का लगाया आरोप। राहुल गांधी को बिना पढ़े कर्नाटक सरकार की उपलब्धियों पर 15 मिनट बोलने की दी चुनौती। सिद्धरमैया का भी चुनावी पलटवार, कहा रेड्डी बंधुओं और येदियुरप्पा के सहारे चुनाव जीतने की कोशिश में बीजेपी। पहली बार एक लाख करोड़ रुपए से ऊपर पहुँचा जीएसटी का कलेक्शन, अप्रैल में बना रिकॉर्ड। वित्त मंत्री ने बताया ऐतिहासिक उपलब्धि, कहा सच साबित हुआ आर्थिक गतिविधियों में तेजी का दावा। हवाई उड़ानों में कर सकेंगे फोन और इंटरनेट का इस्तेमाल, टेलीकॉम कमीशन ने दी प्रस्ताव को मंजूरी। शिकायतों के निपटारे के लिए दूरसंचार लोकपाल की नियुक्ति का फैसला, हर साल आती हैं चार करोड़ शिकायतें। इस साल 31 दिसंबर तक सभी घरों में पहुंचेगी बिजली। 31 मार्च की डेडलाइन से तीन महीने पहले काम पूरा करने की कोशिश, सभी गांवों में बिजली पहुँचाने के बाद सरकार का नया लक्ष्य। बच्चों के खिलाफ यौन अपराधों की होगी तेज सुनवाई, सुप्रीम कोर्ट का सभी उच्च न्यायालयों को निर्देश। विशेष अदालतों में बेवजह टाले नहीं जाए सुनवाई, जजों की समिति बनाकर ट्रायल पर रखी जा सकती है निगरानी। और शुरुआत करते हैं कर्नाटक विधानसभा चुनाव से जुड़ी अहम खबरों के साथ। कर्नाटक में मतदान की तारीख नजदीक आने के साथ ही प्रचार अब चरम पर पहुँच गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज कर्नाटक में चामराजनगर समेत तीन जगहों पर चुनावी रैलियाँ की। उन्होंने कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और मुख्यमंत्री सिद्धारमैया पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि हर गाँव में बिजली पहुँचाने के मामले में मजदूरों की मेहनत का सम्मान करना चाहिए था, लेकिन राहुल गांधी नामदार हैं, इसीलिए कामदार लोगों की मेहनत को नहीं समझ सकते। वहीं राजनीतिक हत्या, परिवारवाद और भ्रष्टाचार के मुद्दे पर उन्होंने सिद्धारमैया को भी घेरा।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगलवार को कर्नाटक में चुनाव प्रचार अभियान पर उतरे। उन्होंने उडुपी और बेलागवी में चुनावी रैलियाँ की। मई दिवस पर हुई रैली में उन्होंने देश के सभी गाँवों में बिजली पहुँचाने का लक्ष्य समय से पहले पूरा करने की अहम उपलब्धि को देश के कामगारों को समर्पित किया और गाँव में बिजली पहुँचाने में देरी पर कांग्रेस पर निशाना भी साधा।
गाँवों में उजियाला करने का काम किया, उसके लिए दो शब्द उनके मुँह से निकलते तो शायद मेरे मजदूरों के मन को लगता कि हमारे परिश्रम की क्या ताकत है। लेकिन वे तो नामदार है, कामदार की परवाह वो कभी कर ही नहीं सकते।
रैली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राहुल गांधी की ओर से संसद में 15 मिनट बोलने की चुनौती का जवाब भी दिया। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी अति उत्साह में कई बार मर्यादाएँ भूल जाते हैं।
हाथ में कागज लिए बिना कर्नाटक की आपकी सरकार की अचीवमेंट, सिद्धियाँ पंद्रह मिनट कर्नाटक की जनता के सामने बोल दीजिए।
प्रधानमंत्री ने मुख्यमंत्री सिद्धारमैया पर दो सीटों से चुनाव लड़ने और परिवारवाद के मुद्दे पर भी उन्हें घेरने की कोशिश की। साथ ही राज्य में राजनीतिक हत्याओं और भ्रष्टाचार के लिए कांग्रेस सरकार को जिम्मेदार बताया।
लेकिन पहले ऐसी सरकारें थी जो उनके चहेते लोगों को चाहे इतना लूटा देते थे रुपया, बैंकों से जो लूटना है लूटने देते थे। कैसी सरकार जो माफियाओं को पालती है, कानून व्यवस्था को पी जाने की आदत रखने वाले लोग मुखिया बन के बैठे हो। पिछले दो साल में दो डजन से ज्यादा भाजपा के कार्यकर्ताओं को मौत के घाट उतार दिया गया।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भ्रष्टाचार मुक्त शासन और विकास के लिए मतदाताओं से बीजेपी की सरकार बनाने की अपील की। कर्नाटक में चुनाव प्रचार के लिए 10 दिन से भी कम का समय बचा है और अगले सात दिनों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ करीब एक दर्जन रैलियाँ करेंगे।
समाज जीवन में।
कर्नाटक में 224 विधानसभा सीटों के लिए 12 मई को मतदान होगा। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Karnataka के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने अपने ऊपर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के टू प्लस वन के फॉर्मूले के तंज का जवाब दिया। उन्होंने कहा कि टू रेड्डी प्लस वन यदि ही बीजेपी का कर्नाटक चुनाव जीतने का फार्मूला है। उनका इशारा रेड्डी बंधुओं और बीजेपी के मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार बी एस येदियुरप्पा की ओर था। साथ ही उन्होंने नरेंद्र मोदी के 2014 के लोकसभा चुनाव में दो सीटों से चुनाव लड़ने की याद भी दिलाई। नरेंद्र मोदी ने कहा था कि कर्नाटक में टू प्लस वन का फार्मूला चल रहा है। सिद्धारमैया खुद दो सीटों से चुनाव लड़ रहे हैं और पुरानी सीट से बेटे को चुनाव लड़ा रहे हैं। राहुल गांधी के बोलने को लेकर प्रधानमंत्री के बयान का भी कांग्रेस ने जवाब दिया।
हिम्मत है तो संसद चलाइए और सरकार की जवाबदेही दिखाइए ताकि आपके कच्चे चिट्ठे राहुल गांधी संसद के पटल पर खोल देंगे।
कर्नाटक में 12 मई को मतदान है, लेकिन ओपिनियन पोल्स ने सभी राजनीतिक दलों की चुनौती को बढ़ा दिया है और ऐसे में वोटर्स को लुभाने के लिए सभी दल एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं।
कर्नाटक में सरकार बनाने के लिए जरूरी आंकड़ा 113 सीटों का है, लेकिन ओपिनियन पोल की माने तो चुनाव में किसी को भी बहुमत मिलता नजर नहीं आ रहा है। ओपिनियन पोल्स में त्रिशंकु विधानसभा का अनुमान लगाया गया है। Times now वीएमआर सर्वे के मुताबिक कर्नाटक चुनाव में कांग्रेस को 224 सीटों में से इक्यानवे और बीजेपी को नवासी सीटें मिलने का अनुमान है। वहीं एबीपी सीएसडीएस के सर्वे में बीजेपी को 224 में से नवासी से पंचानवे सीट और कांग्रेस को पचासी से इक्यानवे सीट मिलने का अनुमान जताया गया है। राज्य में मुख्य मुकाबला बीजेपी और कांग्रेस के बीच में है और दोनों ही पार्टियां अपने आप को ओपिनियन पोल से कहीं आगे बता रही हैं।
Prime Minister is yet to campaign in Karnataka. I am sure the coming days will ensure the BJP gains much more seats and form the government on its own.
अभी भी हमको उन्होंने बढ़त ही दिखाई है। कांग्रेस नंबर वन पार्टी है और वो और इम्प्रूव होगी। हमारे पास कम से कम 125 से 140 सीटें आएगी और उससे हम सरकार बनाएंगे।
ओपिनियन पोल्स के मुताबिक यहां सत्ताधारी कांग्रेस और मुख्य विपक्षी बीजेपी दोनों ही पार्टियां बहुमत के करीब पहुंचती नहीं दिख रही। ऐसे में जेडीएस अहम भूमिका निभा सकती है। हालांकि जेडीएस के मुताबिक अगर वो बहुमत तक नहीं भी पहुंचते हैं तो विपक्ष में बैठने को तैयार हैं।
This time we will be the single largest party in the coming assembly election. Of course, day by day we are getting upper hand. If we get the simple majority, uh, nothing, uh, uh, nothing shocking news there, surprise news there.
सर्वे में बीजेपी को बड़े फायदे का अनुमान लगाया गया है, जबकि कांग्रेस की सीटों की संख्या पिछली बार की 122 से घट सकती है। पार्टियों ने अपने आंतरिक सर्वे भी कराए हैं। हालांकि ये ओपिनियन पोल चुनाव से काफी पहले के हैं और मतदान की तारीख नजदीक आते ही दिग्गज नेताओं के दौरों से इसमें बदलाव भी हो सकता है।
ओपिनियन पोल के मुताबिक बीजेपी और कांग्रेस दोनों बहुमत के करीब नहीं पहुंच रही। ऐसे में जेडीएस अहम भूमिका अदा कर सकता है। आने वाले दिनों में देखना होगा जेडीएस की नजदीकी किस पार्टी से ज्यादा बढ़ती है। कैमरामैन जुनैद खान के साथ नवविक्रम सिंह, Rajya Sabha TV, बंगलुरु।
देश में वस्तु और सेवा कर के कलेक्शन यानी कि जीएसटी का नया रिकॉर्ड बना है। अप्रैल में जीएसटी कलेक्शन एक लाख करोड़ रुपए के पार चला गया है। वित्त मंत्रालय ने बेहतर कलेक्शन के लिए अर्थव्यवस्था में मजबूती, ई वे बिल और कर व्यवस्था लागू करने में आई सरलता को वजह माना है।
वित्त मंत्री अरुण जेटली ने इसे ऐतिहासिक कदम बताया। अप्रैल में कुल जीएसटी कलेक्शन एक लाख तीन हज़ार करोड़ रुपए से अधिक रहा। इसमें कुल जीएसटी कलेक्शन में अट्ठारह हज़ार छह सौ बावन करोड़ रुपए और आईजीएसटी कलेक्शन पचास हज़ार पाँच सौ अड़तालीस करोड़ रुपए रहा, जिसमें से इक्कीस हज़ार दो सौ छियालीस करोड़ रुपए का इंपोर्ट शामिल है। इसी तरह एसजीएसटी कलेक्शन पच्चीस हज़ार सात सौ चार करोड़ रुपए रहा। मार्च में तीस अप्रैल तक भरे गए जीएसटीआर थ्री बी रिटर्न फ़ाइल की संख्या साठ लाख सैंतालीस हज़ार तक पहुँच गई। वहीं अप्रैल में उन्नीस लाख इकतीस हज़ार कंपोजिशन डीलर्स में से ग्यारह लाख सैंतालीस हज़ार डीलर्स ने जीएसटीआर चार के ज़रिए तिमाही रिटर्न दाखिल किया। हवाई यात्री जल्द ही फ़्लाइट में कॉलिंग और इंटरनेट सुविधा का लाभ उठा सकेंगे। टेलीकॉम कमीशन ने आज इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी। नागरिक उड्डयन मंत्री सुरेश प्रभु ने इस फैसले का स्वागत किया। उन्होंने कहा कि वो इस फैसले को जल्द से जल्द लागू कराने का प्रयास करेंगे। नागरिक उड्डयन मंत्री के मुताबिक सरकार हवाई यात्रियों के लिए सुविधाएँ बढ़ाने और यात्रा को आरामदायक बनाने के लिए प्रतिबद्ध है। हालाँकि इस सुविधा की कीमत एयरलाइंस तय करेंगी। गृह मंत्रालय ने भी फ़्लाइट में कॉल और वाईफाई सुविधा को मंजूरी दी है। साथ ही इंटरनेट टेलीफोनी के प्रस्ताव को भी मंजूरी मिल गई। इसके अलावा दूरसंचार क्षेत्र में शिकायतों के निपटारे के लिए लोकपाल की नियुक्ति होगी। दूरसंचार क्षेत्र में हर साल करीब चार करोड़ शिकायतें आती हैं।
The TRAI Telephone Regulatory Authority has allowed the use of mobile phones for both data and voice in the Indian airspace for domestic as well as international flights. And they will be notifying the final draft and everything else within the next three months' time. Providing better passenger amenities has been the endeavor of Narendra Modi government. Constantly, we keep upgrading the services, and therefore this will be going a long way in making sure that people use the time, flying time, more productively, more efficiently, and therefore this will also help in so many hours not being wasted, but would be fruitfully and gainfully used.
सांसदों और विधायकों के खिलाफ लंबित आपराधिक मामलों की सुनवाई के लिए बनाई गई बारह में से दस विशेष अदालतों में काम शुरू हो गया है। कानून मंत्रालय ने 19 अप्रैल को कैबिनेट सचिव पी के सिन्हा को भेजी चिट्ठी में ये बात कही। बाकी बची दो अदालतें भी जल्द ही उत्तर प्रदेश और तमिलनाडु में काम शुरू कर देंगी। न्याय विभाग ने संबंधित राज्यों को विशेष अदालतों के गठन के लिए 2017-18 में पैंसठ दशमलव शून्य चार लाख रुपए की मदद दी और सांसदों और विधायकों के खिलाफ एक हज़ार पाँच सौ इक्यासी आपराधिक मामले लंबित हैं। सुप्रीम कोर्ट ने पिछले साल नवंबर में सरकार से विशेष अदालत गठित करने के तौर तरीकों के बारे में पूछा था और इसके बाद कोर्ट ने गठन को मंजूरी दी थी। दिल्ली हाई कोर्ट ने पिछले दिनों सांसदों और विधायकों के खिलाफ लंबित मुकदमों को विशेष अदालतों में भेजने का निर्देश दिया था।
बच्चों के खिलाफ यौन अपराध से जुड़े मामलों में अब तेजी से सुनवाई हो सकेगी। सुप्रीम कोर्ट ने आज इसके लिए सभी उच्च न्यायालयों को निर्देश जारी किए और इसका मकसद पॉक्सो एक्ट के तहत लंबित मामलों को तेजी के साथ निपटाना है।
सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को बच्चों के खिलाफ यौन अपराध से जुड़े मामलों को तेजी से निपटाने का आदेश दिया। इसके लिए सभी उच्च न्यायालयों को कई निर्देश जारी किए गए। पॉक्सो एक्ट के तहत लंबित मामलों को देखते हुए ये निर्देश जारी किए गए।
जो मैंने हाई कोर्ट से जो डेटा हम लोगों को मिला था उसके हिसाब से वो चार्ट बनाया था। उस चार्ट को जब मैंने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को दिखाया है और साथ ही साथ ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को ये बताया है कि पॉक्सो एक्ट में ऑल्दो एक प्रावधान है कि एक साल में ऐसे मामलों का निपटारा हो जाएगा, लेकिन फिर भी पॉक्सो एक्ट में पेंडेंसी का रेट बहुत हाई है। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने पूरे मामले की का संज्ञान लेते हुए और मल्टीपल डायरेक्शंस इशू किए हैं आज।
मुख्य न्यायाधीश जस्टिस दीपक मिश्रा की अगुवाई वाली खंडपीठ ने उच्च न्यायालयों से ये सुनिश्चित करने को कहा है कि पॉक्सो एक्ट के तहत आने वाले मामलों की विशेष अदालत में तेजी से सुनवाई हो। उच्च न्यायालय को ट्रायल कोर्ट को ये निर्देश देना चाहिए कि बेवजह सुनवाई टाली नहीं जाए। अगर उच्च न्यायालय चाहे तो तीन जजों की समिति बनाकर ट्रायल की निगरानी कर सकती है। शीर्ष अदालत ने कहा कि डीजीपी को स्पेशल टास्क फोर्स बनाकर जाँच में मदद करनी चाहिए और गवाहों को सुरक्षा दी जानी चाहिए।
कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने आज बच्चों को न्याय दिलाने के मामले में एक बहुत बड़ा ऑर्डर पास किया है, बहुत सारी गाइडलाइंस पास की गई हैं और मेरी रिक्वेस्ट होगी जितने भी लोग हैं, जितने स्टेक होल्डर्स हैं सबसे कि इन बच्चों को जो हम न्याय दिलाने की जो हम लोगों की और मेरी जो मुहिम है इसमें सब लोग अपना अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दें और ना तो सिर्फ सख्त सज़ा मिले, एक टाइम बाउंड मैनर में सज़ा मिले ताकि अपराधियों के मन में भय व्याप्त हो।
आंकड़ों के मुताबिक पॉक्सो एक्ट के तहत देश भर में एक लाख बारह हजार छह सौ अट्ठाईस मामले लंबित हैं। इनमें से सबसे ज्यादा तीस हजार आठ सौ चौरासी मामले उत्तर प्रदेश में लंबित हैं। इसके बाद महाराष्ट्र में सोलह हजार निन्यानवे मामले लंबित हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 21 अप्रैल को 12 साल से कम उम्र की बच्चियों के खिलाफ यौन अपराध करने वालों को फांसी की सजा देने से जुड़े अध्यादेश को मंजूरी दी थी। अरुणा ठाकुर, Rajya Sabha TV.
अगले साल एक अप्रैल तक राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के 23 में से 17 जिलों में बी एस छह ईंधन मिलने लगेगा। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में आज ये जानकारी दी। अगले साल एक अप्रैल तक उत्तर प्रदेश के आगरा में भी बी एस छह ईंधन की आपूर्ति शुरू हो जाएगी। बाकी बचे 12 मेट्रोपॉलिटन शहरों में ये 1 अप्रैल 2019 तक उपलब्ध नहीं हो सकेगा। इन शहरों में 1 अप्रैल 2020 तक इसे मुहैया कराने की कोशिश होगी। सरकार ने यह भी कहा कि डीजल कीमत तय से जुड़े ढांचे में बदलाव संभव नहीं, क्योंकि डीजल पर अधिकतम एक्साइज ड्यूटी लगाई जा रही है। कोर्ट ने कहा कि वो डीजल वाहनों पर उपकर यानी सेस बढ़ाने की मांग पर 13 जुलाई को विचार करेगा। कोर्ट में पर्यावरणविद एमसी मेहता की जनहित याचिका पर सुनवाई चल रही है।
विश्व धरोहर ताजमहल के बदलते रंग पर सुप्रीम कोर्ट ने चिंता ज़ाहिर की है। मंगलवार को सुनवाई के दौरान कोर्ट ने कहा कि ताजमहल का रंग पहले पीला पड़ा था, लेकिन अब ये भूरा और हरा हो रहा है। ताजमहल के संरक्षण के लिए कोर्ट ने केंद्र को सुझाव दिया कि वो धरोहर को पहुँचे नुकसान के आकलन के लिए भारतीय और विदेशी एक्सपर्ट्स की मदद ले और ऐतिहासिक स्मारक का मूल रूप बहाल करने के लिए कदम उठाए। कोर्ट ने व्यंग्यात्मक लहजे में कहा कि सरकार के पास इसके लिए एक्सपर्ट उपलब्ध हैं या नहीं, कोर्ट को इस बारे में जानकारी नहीं और अगर एक्सपर्ट उपलब्ध हैं तो भी शायद उसका इस्तेमाल नहीं किया जा रहा। कोर्ट ने कहा कि अगर सही वक्त पर फैसला नहीं लिया गया तो इसे जाना होगा। मामले में केंद्र की ओर से अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल एएनएस नाडकर्णी पेश हुए और सुनवाई से पहले अधिवक्ता महेश चंद्र मेहता ने इस मामले में ताजमहल की कुछ तस्वीरों को कोर्ट में पेश किया, जिस पर कोर्ट ने अतिरिक्त सॉलिसिटर से सवाल पूछे और इस पर एएनएस नाडकर्णी ने कोर्ट को बताया कि ताजमहल का प्रबंधन पुरातत्व संरक्षण विभाग को करना होता है। मामले की अगली सुनवाई अब 9 मई को होगी। सुप्रीम कोर्ट ने बीसीसीआई के मसौदा संविधान पर सभी क्रिकेट संघों और पदाधिकारियों से सुझाव मांगे हैं। मुख्य न्यायाधीश जस्टिस दीपक मिश्रा की अगुवाई वाली पीठ ने कहा कि जिस मसौदा संविधान को मंजूरी दी जाएगी, बीसीसीआई को उसे मानना होगा। हालाँकि कोर्ट ने साफ किया कि 2016 के आदेश को वापस लेने से जुड़ी याचिकाओं पर फैसला बीसीसीआई के मसौदा संविधान पर भी लागू होगा। प्रशासकों की समिति ने मसौदा संविधान पेश किया है। शीर्ष अदालत को बताया गया है कि इस साल सितंबर में बिहार क्रिकेट एसोसिएशन की टीम राष्ट्रीय टूर्नामेंटों में हिस्सा लेगी। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन से कहा कि वो बुधवार को होने वाले चुनाव को 11 मई तक टाल दें। 11 मई को मामले की अगली सुनवाई होनी है। कोयला घोटाला मामले में गोंडवाना इस्पात लिमिटेड के पूर्व निदेशक अशोक डागा को चार साल कैद की सजा सुनाई गई है। मंगलवार को दिल्ली की पटियाला हाउस कोर्ट में विशेष अदालत ने सजा सुनाते हुए डागा पर एक करोड़ रुपए का जुर्माना भी लगाया। साथ ही गोंडवाना इस्पात लिमिटेड पर साठ लाख का जुर्माना लगाया गया। महाराष्ट्र में कोयला ब्लॉक आवंटन मामले में यह फैसला आया है। कोल घोटाला मामले में कोर्ट ने डागा को दोषी पाया और 27 अप्रैल से उसे हिरासत में ले लिया गया। डागा पर धोखाधड़ी और आपराधिक षड्यंत्र रचने का आरोप है। इस साल 31 दिसंबर तक हर घर में बिजली पहुँचा दी जाएगी। देश के सभी गांवों में बिजली पहुँचने के बाद केंद्र सरकार ने आज इस नए लक्ष्य का ऐलान किया। पहले ये समय सीमा अगले साल 31 मार्च थी। केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने कांग्रेस नेताओं की ओर से बिजलीकरण पर उठाए गए सवालों को भी खारिज किया।
केंद्र सरकार ने हर घर में बिजली पहुँचाने का लक्ष्य तीन महीने पहले ही पूरा करने की योजना बनाई है। 31 मार्च की जगह अब नई समय सीमा 31 दिसंबर तय की गई है। केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने मंगलवार को बताया कि देश में पर्याप्त बिजली है, इसलिए हर गाँव के बाद हर घर तक बिजली का लक्ष्य तय किया गया है।
इतने बड़े बड़े राज्य हैं, सब जगह जा करके वहाँ के मुख्यमंत्री महोदय से, ऊर्जा मंत्री महोदय से, वहाँ के प्रधान सचिव से और वहाँ के सी एम डीज ऑफ डिस्कॉम से डिटेल में डिस्कशन किया है। डिटेल्ड प्रेजेंटेशन लेकर के डिटेल में डिस्कशन किया है। प्रायः मैं आश्वस्त हूँ कि आ, हम लोग का ये टारगेट अचीव हो जाएगा।
केंद्रीय ऊर्जा मंत्री ने बताया कि फ़िलहाल देश के तीन करोड़ तेरह लाख घरों में बिजली नहीं है। उत्तर प्रदेश में ऐसे सबसे ज़्यादा एक दशमलव तीन तीन करोड़ घर हैं, जबकि बिहार में बत्तीस हज़ार घरों में बिजली नहीं है। इन घरों को सौभाग्य योजना के तहत बिजली कनेक्शन मिलेंगे। सात राज्य पूरी तरह से बिजली युक्त हैं। उन्होंने बिजली पहुँचाने के दावे पर कांग्रेस की ओर से उठाए गए सवालों को भी खारिज किया।
अगर इतना ही आसान था तो उन्होंने कर क्यों नहीं लिया? इतने साठ इकहत्तर सालों में क्यों नहीं कर लिया? करके वो अनाउंस कर देते कि देखिए साहब हमने सब कर दिया, है ना।
आंकड़ों के मुताबिक देश के सभी पाँच लाख सत्तानवे हज़ार चार सौ चौसठ बसाहट वाले गाँवों में बिजली पहुँच गई है। इससे पहले 2014 में सत्ता में आने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बचे हुए अठारह हज़ार चार सौ बावन गाँवों में एक हज़ार दिनों में बिजली पहुँचाने का वादा किया था। ये लक्ष्य 28 अप्रैल को, यानी समय सीमा से 11 दिन पहले ही हासिल कर लिया गया। पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
कड़ी मेहनत और लगन हो तो सफलता जरूर मिलती है और यह कहना है जेई की परीक्षा में नवी रैंक हासिल करने वाले सिमरप्रीत का। सिमरप्रीत ने बताया कि आईआईटी के लिए जे एडवांस परीक्षा को पास करने का लक्ष्य उन्होंने बनाया, लेकिन कैसे इसे हासिल किया सुनिए।
आईआईटी जे डबल ई मेंस में नौवें स्थान पर आए ऑल इंडिया के सिमरप्रीत सिंह सलूजा इस वक्त हमारे साथ है। सिमर, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो इस रैंक के लिए।
धन्यवाद।
आ, सिमर, सबसे पहले ट्वेल्थ का प्रेशर और आईआईटी मेंस क्लियर करने का प्रेशर, इस प्रेशर को आपने कैसे झेला?
मतलब पहली बात तो यह है कि ऐसा हमें मानना नहीं चाहिए कि कोई प्रेशर है, उसको एक दूसरे एग्ज़ाम की तरह ही हमें देखना चाहिए। दूसरी बात, प्रेशर रिलीव करने के लिए कोई जैसे हॉबीज़ या टीवी शो जैसे म्यूज़िक सुनना, बुक्स पढ़ना, ये सब भी खेलना चाहिए। और मतलब जैसे वॉक पे चले गए, थोड़ा स्पोर्ट्स खेल लिया, इससे भी प्रेशर थोड़ा रिलीव हो जाता है।
आ, सिमर, जिस तरह से आईआईटी मेंस में आपका मेंस में नाइन्थ रैंक आया है, क्या आपको इस रैंक की उम्मीद थी या इससे ज़्यादा की उम्मीद थी?
मतलब मार्क्स देखने के बाद जो आंसर की थी उसके बाद मेरे को उम्मीद थी कि टॉप ट्वेंटी में रैंक आ जाएगी। मतलब यही उम्मीद नहीं थी कि मतलब कौन सी रैंक आएगी, टॉप टेन में आएगी, इतनी एक्सपेक्टेशन नहीं रखी थी।
आपका मंत्रा क्या था, स्ट्रैटेजी क्या रही पढ़ाई को लेकर, क्योंकि ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम्स भी थे और यहाँ पे आईआईटी का भी था, क्या स्ट्रैटेजी बनाई आपने दोनों एग्जाम्स की?
दोनों एग्ज़ाम के लिए ये स्ट्रैटेजी है कि रोज़ पढ़ना, कंसिस्टेंटली पढ़ना, जैसे रोज़ चार घंटे पढ़ना, जिसमें से मैथ्स को दो घंटे देना। मैथ्स के लिए प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है और ऊपर से सारे कॉन्सेप्ट्स को इक्वली वेटेज देना, किसी को मतलब कम वेटेज नहीं देना, किसी को ज़्यादा नहीं पढ़ना, सबको इक्वली पढ़ना।
पेरेंट्स के लिए साथ ही साथ एक टेंशन भी होती है कि ट्वेल्थ का एग्ज़ाम भी है, फिर आगे एंट्रेंस की तैयारी भी है। एज अ पेरेंट आप बाकी पेरेंट्स को क्या एडवाइस देंगे इस मोमेंट पर?
कभी भी टेंशन नहीं हुई और पेरेंट्स को यही एडवाइस देना चाहेंगे, बच्चे के ऊपर किसी प्रकार का प्रेशर ना दिया जाए। बच्चा अगर एक बार लाइन पकड़ लेगा, उसको पता लग जाएगा कंपटीशन में मैंने कैसे परफॉर्म करना है, तो वो उसी समय हमेशा उसी लाइन पर करता जाएगा। पेरेंट्स से कभी भी प्रेशर नहीं होना चाहिए, वो उसी प्रेशर को अगर करेंगे तो उसका डाउनफॉल आ सकता है।
And we wish you all the best. तो ये थे हमारे साथ सिमर, जिन्होंने ऑल इंडिया में नाइन्थ रैंक होल्ड किया है। कैमरा पर्सन दिलीप के साथ अनु दीवान, Rajya Sabha TV, दिल्ली।
और आपको बता दें कि आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा के सूरज कृष्णा ने जेईई की परीक्षा में पहला स्थान हासिल किया है। इस परीक्षा का परिणाम सोमवार शाम आया, जिसमें दो लाख तीस हजार प्रतियोगी सफल हुए हैं। आगे बढ़ते हैं, लंबे अंतराल के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच बातचीत का एक नया आगाज हुआ है। ये बातचीत पाकिस्तान की पहल पर शुरू हुई है और इसके लिए भारत से पूर्व राजनयिकों, अकादमिक जगत की हस्तियां और सेना से जुड़े पूर्व अधिकारियों का एक दल रविवार को इस्लामाबाद गया। हालांकि ये कोशिश दोनों देशों के बीच अनौपचारिक रूप से एक दूसरे की सरकारों का मिजाज समझने के लिए है। सूत्रों का कहना है कि इसमें दोनों देशों के आपसी संबंधों के अलावा सीमा के हालात और अफगानिस्तान पर चर्चा हुई। भारतीय दल में पूर्व विदेश सचिव विवेक काटजू और राकेश सूद के अलावा पूर्व वाइस एडमिरल के के नैयर और एनसीईआरटी के पूर्व निदेशक जे एस राजपूत शामिल थे। इस्लामाबाद से ये दल वापस आ गया है। निमराना डाला के रूप में पहले भी इस तरह की अनौपचारिक बातचीत होती थी, लेकिन पाकिस्तान ने इस बार विराम लगा दिया था। लेकिन आतंकवाद पर अलग थलग पड़ने के बाद पाकिस्तान ने इसे फिर से शुरू करने का फैसला किया। बातचीत में पाकिस्तान से उनके पूर्व विदेश सचिव इनामुल हक और अर्थशास्त्री इशरत हुसैन शामिल थे। समझा जाता है कि जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पड़ोसी देशों के साथ संबंधों में तनाव को कम करने का प्रयास शुरू किया है, उसमें ये एक सहायक हो सकता है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने अंतरिक्ष में जाने वाली पहली भारतीय महिला कल्पना चावला की तारीफ करते हुए कल्पना को अमेरिकी हीरो बताया। ट्रंप ने कहा कि उन्होंने अपने जीवन को अंतरिक्ष के लिए समर्पित करके लाखों लड़कियों को अंतरिक्ष यात्री बनने के लिए प्रेरित किया। सोमवार को राष्ट्रपति ट्रंप ने मई महीने को Asian American and Pacific Islander Heritage Month के तौर पर घोषित करने के निर्देश जारी किया। ट्रंप ने कहा कि कल्पना चावला की उपलब्धि के लिए कांग्रेस ने मरणोपरांत उन्हें स्पेस मेडल ऑफ ऑनर से सम्मानित किया। नासा ने भी मरणोपरांत उन्हें नासा अंतरिक्ष उड़ान पदक और विशिष्ट सेवा पदक से नवाजा। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अंतरिक्ष यात्री बनने का सपना देख रहे लाखों अमेरिकी लड़कियों को कल्पना का साहस और जुनून प्रेरणा देता है।
कोरियाई देशों की मुलाकात के बाद अब सबकी नजरें अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और उत्तर कोरिया के शासक किम जोंग उन की मुलाकात पर हैं। ट्रंप और किम जोंग के बीच जल्द ही मुलाकात होगी। हालाँकि अभी ये तय नहीं है कि मुलाकात कहां पर होगी, लेकिन राष्ट्रपति ट्रंप ने उत्तर और दक्षिण कोरिया सीमा पर स्थित गैर क्षेत्र को शिखर वार्ता के लिए विकल्प बताया। उन्होंने कहा कि सिंगापुर में भी वार्ता हो सकती है। डोनाल्ड ट्रंप और किम जोंग उन के बीच ये पहली शिखर वार्ता होगी। तो इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।